नमस्कार दोस्तों पेस है बेताल पच्चीसी की कीसुई के था जिसका नाम है अनंग मंजरीवा मरी बर्मा की के था दोस्तों राजा बिक्रमा जित्त ने फिर उस बेताल को सीसम के पेर से नीचे उतारा और कंधे पर लाद कर वापस लोड़ पड़ा मार्ग में बेताल ने फिर राजा को एक रोचक कता सुनाई वह बोला विसालपूर नामक एक नगरी में बदम नाम का प्रतापी महराजा राज्य करता था उसकी नगरी में अर्थदत नाम का एक ब्यापारी भी रहता था जिसने अपने वालिज्य कौसल से अकूत संपता इकठा कर रखी थी अर्थदत की एक ही संतान थी अनंगमंजरी नाम की वह एक अजीब सुन्दर कन्या थी अनंगमंजरी जब बिवाह योग हुई तो उसके पिता ने तामरलीपी नगर के एक संप्रांत ब्यापारी युवक मड़ी बर्मा से उसका बिवाह कर दिया अपने पुत्री से अधिक स्ने करने के कारण अर्थदत तो उसे अपनी सस्राल नहीं भेजा पलकी अपने दामात को वही रहने के लिए बुला लिया जैसे किसी रोगी को कड़वी दवा वा तीखी दवाएं अप्रिय लगती हैं उसी प्रकार अनंगमंजरी को अपना पती मड़ी बर्मा भी अप्रिय जान पड़ता था लेकिन मडी बर्मा को अपनी पत्नी प्राणों से अधिक प्रिय थी वहा हर समय इसी प्रयास में लगा रहता था कि उसकी अतिव सुन्दर पत्नी को कोई कश्टन ना होने पाए एक बार अपने माता पिता से मिलने के लिए मडी बर्मा तामर लिपी चला गया और काफी दिनों तक वहीं रहता रहा इनी दिनों एक बार जब अनंग मंजरी अपनी बिस्वस्त सक्षियों के साथ अपने उचे भवन के जरोखे में बैठी थी उसने नीचे एक गली में एक सुन्दर और तरुन ब्रामर कुमार को आते देखा उसके चेहरे का तेज देखकर वह उसकी ओर आकरसित हो गई वह राज पुरोहित का पुत्र था और उसका नाम था कमलाकर कमलाकर ने भी उचे जरोखे में बैठी अनंग मंजरी को देखा तो वह उसके रूप पर मुगध हो गया वह कुछ छण उसी की ओर टक्टकी लगाए देखता रहा फिर एक मनोहर मुसकान उसकी ओर फेकता हुआ वहां से चला गया अनंग मंजरी उसकी मधूर मुसकान पर जैसे मर मिटी कमलाकर उसके मन पर काम बार चला गया था उस दिन से सारी सुधबुद खोकर वह उसी की याद में विदख्ध रहने लगी उसका खाना पीनत तक छोट गया और वह लज्जा भै में दुबली पतली और पीली पड़ गई प्रिय मिलन बड़ा गठिन था अनंग मंजरी निराज सी हो गई थी कमलाकर को पाने की लालसा में वह एक दिन इतनी ब्याकुल हो गई कि उसने प्राण त्यागने का निश्चे कर डाला एक रात वह चुक्के से अपनी कुल देवी चामुंडा के मंदिर में पहुँची और वहाँ देवी के सम्मुख हाथ जोर कर बिंति की है देवी इस जन्म में तो मैं कमलाकर को पती रूप में प्राप्त नहीं कर सकी किन्तु आसिर बात दो कि अगले जन्मों में वही मेरा पती हो देवी की सम्मुख ऐसा कहकर उसने अपनी पिछोरी से एक फंदा तयार किया और उसे एक असोक ब्रिक्च की साखा पर लटका दिया इसी बीच महल में जब उसकी सकी अतरंग मातलीका की नीन खुली और उसने अनग मंजरी को वहाँ न देखा तो वहाँ उसे ढोणने निकल पड़ी मंदिर के समीप जब उसने अनग मंजरी को अपनी गर्दन में फंदा ढालते देखा तो वहाँ खबरा उठी और दोड़ती हूँ इसकी समीप जा पहुंची उसने उसके गले से फंदा निकाला और ब्यग्रस्वर में अनग मंजरी से पूचा सकी ऐसी क्या बात हो गई जिसके कारण तुम अपनी जान देने को तयार हो गई हो देखो मैं तुम्हारी सकी हूँ, तुम्हारी हीतैसी हूँ, मुझे अपना दुख बता दो मैं अपने प्रयास से तुम्हारा दुख दूर करने की कोशिश करूँगी तब अनग मंजरी ने अपने मन की सारी ब्यथा सुना कर उससे कहा सकी मेरे हिर्दय में उस तरूर बामहर के ना मिलने से बिरह की अगनी जल रही है यजि तुम मुझे जीवित देखना चाहती हो तो मुझे अपने प्रयतम से मिला दो अनग मंजरी के ऐसा कहने पर मातलिका ने उसे आस्वासन दिया और बोली सकी आज तो बहुत रात हो गई है सवेरा होने पर मैं कुछ प्रबंध करूँगी और तुमारे प्रयतम को इसी जगह बुला दोंगी तुम इस बीच धीरस धरो और अपने घर जाओ सवेरा होने पर मातलिका छिपती छिपाती कमलाकर के पास पहुंची वहाँ उस समय बागीचे में एक ब्रिक्च के नीचे चंदन जल में भीगे कमल पात्व की साया पर लेटा हुआ था उसका एक घनिष्ट मित्र जो उसके सारे रहे से जानता था काम जौला में जलते हुए अपने मित्र को केले के पत्ते से हवा कर रहा था यह द्रिस से देखकर मातलिका ने सोचा कि क्या मेरी सकी अनंग मंजिरा के बिरह में ही इसकी यह धसा हो रही है ऐसा सोचकर वह सत्य पता लगाने के लिए एक ब्रिक्च के पीछे चिप गई उसी समय कमलाकर के उस मित्र ने कहा दोस्त कुछ देर इस सुहावने बागीचे को देखकर अपना जी बहलाओ और अपने हिर्दे में जलती हुई बिरह बेदना की याग को ठंठा करने की कोशिश करो मैं अभी आता हूँ ऐसा कहकर उसका मित्र जाने के लिए उद्रित हुआ लेकिन उसे रोप कर कमलाकर ने कहा मित्र कैसे बहलाओं अपने मन को उस ब्यापारी की कन्या ने मेरे मन को चुरा कर मुझे सूना कर दिया है मेरे सूने हिर्दे को कामदेव ने अपने बाड़ों का तरकस बना दिया है इसलिए तुम कोई ऐसा उपाय करो जिससे मैं उसे पास अकूँ कमलाकर की ऐसी बाते सुनकर मातलिका का संदेह जाता रहा वह अपने चिपे अस्तान से निकली और कमलाकर के समीब जाकर बोली भद्र मुझे अनंग मंजरी ने आपके पास भेजा है उसने संदेश दिया है कि यदि सीख रही आप उसे ना मिले तो वह अपने प्राण त्याग देगी आपके बिरह में उसकी बहुत बुरी दसा हो रही है सरीर सूख गया है उसके चेहरे की कांदी आभा हीन हो गई है यदि आप उसे बचाना चाहते हैं तो जैसा मैं कहूं ऐसा ही करें इस पर बिरह की याग में जलते हुए कमलाकर पर मानो अमरित की वर्सा हो गई हो उसने तुरत तो अपनी सहमत ढखत कर दी तब मातलिका ने कहा आज रात को मैं गुप्त रूप से अनंग मंजरी को उसके महल के बागीचे में ले आऊँगी आप वहीं बाहर ठहरिएगा इसके बाद कोई उपाय करके आपको भी भीतर बुला लोगी और इस तरह आप दोनों का मन चाहा मिलन हो सकेगा इस प्रकार मातलिका ने अपनी बातों से उस ब्रामर पुत्र को प्रसंद किया अपना काम पूरा करके वह वापस लोटी और उसने अनंग मंजरा को भी आनंदित किया उस रात जब वह कामी और उतकंठित कमलाकर सजधच कर अपनी प्रिया के बागीचे के धर्वाजे पर पहुंचा तो मातलिका उसे युगति पूर्वक उस बागीचे में ले गई कमलाकर ने अनंग मंजरा को एक आमर कुझ के चाया में बैठे देखा भटो ही जिस प्रकार चाया को देखकर खिल उठता है वैसे ही कुछ हाल उस समय कमलाकर का हुआ उसे देखकर कमलाकर का चेहरा खिल उठा वहाँ आगे बढ़ ही रहा था कि अनंग मंजरी ने उसे देख लिया काम के आवेग ने उसकी लज़ा नस्ट कर दी थी उसने दोल कर कमलाकर को गले से लगा लिया कहां जाते हो मैंने तुम्हे पा लिया ऐसा कहकर अनंग मंजरी प्रलाब करने लगी अत्यधिक प्रसनता के मारे उसकी सासे रुग गई और उसके प्राण जाते रहे वाय उसे छिन लता के समानवास धर्थी पर गिर पड़ी अहाँ प्रेम का पंथ भी निराला है जिसका परिणाम सदा दुखदाई ही होता है यह अकस्मातिक और भयानक बजरपाद देखकर हाई हाई या क्या हो गया कहता हुआ कमलाकर भी मूर्चित होकर गिर पड़ा कुछ छणों बाद जब उसे चेतना आई तब उसने अपनी प्रिया को गोद में ले लिया और उसका आलिंगन तसा चुंबन करता हुआ अनेक प्रकार से बिलाब करने लगा कठोर दुख की अधिक्ता से वह इतना बिकल हो गया कि पलक जपकते ही उसका हिर्दय फट गया और उसकी भी मृत्य हो गयी मृत्य को प्राप्त हुए दोनों प्रेमियों के लिए मातली का जब सोक कर रही थी तब मानों सोक के कारण ही रात भी समाप्त हो गयी सवेरा हो गया भगीचे के दरवाजे से सारा समचार जानकर उन दोनों के परिवारों के लोग लज्जा आश्चर दुख और मोह से विकल होते हुए वहां आए खेद से मस्तक जुकाए दोनों पक्ष के लोग बहुत देर तक इस दुविधा में पड़े रहे कि अब क्या करना चाहिए सच है बुरी इस्तिरिया कुल को बिगारने वाली और संताप दायक ही होती है इसी बीच उसका पती मडी बर्मा अनंग मंजरी के लिए उतकंठी तामर लिपी से लौट आया पत्नी को याद करता हुआ वह भी बगीचे मेजा पहुँचा वहां उसने अपनी इस्तिरी को पर पुरुष के निकट मरी हुई देखा फिर भी उस पर अत्यांत अनुराग होने के कारण हिर्दय में सोक की अगनी चलूठी और उसने भी वही पर अपने प्राण त्याग दिये तत्पस्चात वहां इकठे हुए लोगों की चीख पुकार सुनकर नगर के सभी लोगों को सारा बृत्तान्त मालूम हो गया और मैं बिस्मित होते हुए वहां पहुँचे अनंग मंजरी के पिता ने चामुंडा देवी का जो मंदिर बनवाया था वहां निकट ही था यह द्रि से देखकर गड़ों ने देवी से निवेदन किया है देवी और स्दत ने ही यहां आपकी प्रतिष्ठा की है यह ब्यापारी सदा से ही आपका भक्त रहा है अता इस दुख के समय पर इस पर दया करें गड़ों की प्रार्थना सुनकर देवी ने उसे पुनर जीवित होने का असिरबात प्रदान कर दिया देवी की कृपा से वह तीनों ही इस प्रकार जीवित हो उठे मानों सोते ही जाग बड़े हूँ अब उनके काम विकार भी नश्ट हो चुके थे यह आश्चर जनक घटना देखकर वहां उपस्तित सभी लोग बहुत आनंदित हुए कमलाकर लज्जा से मस्तक जुका कर अपने घर चला गया अर्थदत भी लजाई हुई अपनी कन्या को अपने पती सहीद घर ले गया उस रात को मार्ग में जाते हुए बिताल ने कथा सुना कर विक्रमा दित से पुनाह पूछा राजन अब तुम मेरी इस संका का समधान करो कि प्रेम में अंधे बने हुए उन तीनों में से किसकी आसकती अधिक थी अनंग मंजरी को कमलाकर की तथा अनंग मंजरी के पती मली बर्मा की यदि जानते हुए भी तुमने मेरी संका का समधान नहीं किया तो मेरा वही स्राप तुम पर फट पड़ेगा बेताल की यह बात सुनकर राजा ने उत्तर दिया और बोला है बेताल मुझे तो इन तीनों से मरी बर्मा ही अधिक मोहांद जान परता है कारण यह कि सेश दोनों तो एक दूसरे के प्रती अनुरूप्त थे और समय पाकर उनकी आसकती पक्की हो चुकी थी अताहां उन दोनों ने प्रान त्याग दिये तो ठीक ही था लेकिन मरी बर्मा तो बहुत ही मोहांद था उसको तो पर पुरुष के प्रती आसकत अपनी पत्नी पर क्रोध करना चाहिए था लेकिन ऐसा ना करके उसकी प्रीती के कारण सोक से उसने अपने प्रान त्याग दिये अता सबसे ज़्यादा मोह में अंधा वही हुआ उसी की आसकती सबसे अधिक थी राजा का उत्तर बिलकुल सठीक था अता बेताल संतुष्ट हो गया और पहले की ही भाती अपनी माया से राजा के कंधे से उतर कर अंतर ध्यान हो गया दत पस्चाथ फिर वहां उसी सीसम के बिक्ष पर जाकर उल्टा लटा गया उधर द्रिन निश्चाई राजा विक्रमा दित्तभी उसे लाने के लिए वापस उस सीसम की पेल की ओर दोड़ पड़ा यही पर यह कथा समाप्त होती है दोस्तों अगली कथा है चार ब्रामर भाईयों की कथा जो मैं अगले पार्ट में आप के लिए लेकर आऊंगा तब तक के लिए नमस्कार